इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में बात करेंगे जो जिनके लीव्स से अट्रैक्ट होके ही उन्हें हम अपने गार्डन में लगाते हैं और साथ में जो जब हमारे पास कभी फूल ना हो, खिले हों हमारे गार्डन में, तो वो फूलों की कमी को भी पूरा करते हैं और देखने में बहुत ही Beautiful लगते हैं। उन पर फूल कईयों पे आते भी हैं और कईयों पे नहीं भी आते हैं और बिना फूल के ही वो प्लांट बहुत ही Beautiful लगते हैं। तो आइए देखते हैं वो कौन से प्लांट हैं। और ये है Coleus, और इसको हम अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर में मिलता है, इजी टू ग्रो है और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और बहुत ही एक सुंदर सी लुक गार्डन को देता है। जहाँ भी आप इसको लगाओगे, चाहे गमले में लगाओ चाहे ज़मीन में लगाओ, तो इस प्लांट को हम अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कर सकते हैं कि जो फूलों की कमी को तो बहुत ही अच्छे से पूरा करता है और बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है जो बहुत सारे कलर्स में मिलता है Coleus. तो ये देखिए फ्रेंड्स, अलग-अलग तरह के Coleus और अलग-अलग तरह के इनके लीव्स के डिज़ाइन हैं और जो भी आपको पसंद हो वो आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं और अपने गार्डन को जो है एक बहुत ही Beautiful सा लुक दे सकते हैं। और ये देखिए, इनको भी ज़्यादा धूप नहीं चाहिए होती है, ये एक दो घंटे की धूप इनको मिल जाए तो ये अच्छे से चलते रहते हैं। और जो भी आपको पसंद हो अपने गार्डन को उस कलर से जो है डेकोरेट कर सकते हैं। और ये बहुत सारे कलर्स मिलते हैं Coleus. और एक और प्लांट है जिसको हम अपने गार्डन में लगाते ही उसके जो Beautiful leaves होते हैं, colourful leaves होते हैं, उसकी वजह से ही लगाते हैं। तो ये प्लांट होते हैं क्रोटोन्स, और ये भी बहुत सारे अलग-अलग कलर्स में मिल जाते हैं और बहुत ही Beautiful सी जो इनकी लीव्स होती हैं जो हमारे गार्डन को और भी सुंदर बनाती हैं। और डिफरेंट डिफरेंट इनके लीव्स के साइज़ होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर होते हैं। ये भी इजी टू ग्रो ही होता है, सिर्फ यही है कि इसको वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो करना है और साथ में इसको जो है पानी कम देना है और इसको ऐसी जगह रखना है जहाँ इसको जो है एक या डेढ़ दो घंटे की धूप मिल जाए मॉर्निंग की। और उसके बाद ये प्लांट बहुत ही अच्छे से चलता रहता है और बहुत ही अच्छा एक indoor plant है। इसको अच्छी रोशनी चाहिए, सुबह की एक घंटे की धूप मिल जाए तो ये प्लांट बहुत ही अच्छे से चलता है। तो इसको हम अपने घर में ज़रूर लगा सकते हैं। अगर हमें अपना जो है कोई कोना Beautiful बनाना है तो इस प्लांट, इस प्लांट को हम अपने गार्डन में लगा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है Dracena plant, जो बहुत ही अच्छा एक colourful leaves वाला indoor plant है, जिसको हम अपने घर के अंदर भी रख सकते हैं। और ये भी छाया में चलने वाला प्लांट है और बहुत ही सुंदर लगता है इसके colourful leaves की वजह से। और अलग-अलग तरह के ड्रेसिनाज आते हैं और हर ड्रेसिना जो भी है बहुत ही सुंदर लगता है और इसके बहुत ही colourful leaves होते हैं। तो ये देखिए, देखने में बहुत ही Beautiful लगता है और ये भी बहुत ही इजी ग्रोइंग होता है। इसको भी ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए होता है, थोड़ी सी एक घंटे की रोशनी मिल जाए इसको, सनलाइट, और पूरा दिन अच्छी रोशनी मिलती रहे तो ये अच्छा से चलता रहता है। और बहुत ही अलग-अलग तरह के ड्रेसिनाज मिलते हैं जिनके अलग-अलग तरह के कलर के लीव्स होते हैं, लीव्स का साइज़ भी अलग होता है और बहुत ही हर जो ड्रेसिना होता है बहुत ही सुंदर लगता है। तो एक Beautiful पत्तों वाला प्लांट जो ड्रेसिना को भी आप अपने घर में लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा एक indoor plant है ड्रेसिना। और फ्रेंड्स, एक और प्लांट जो इंडोर और आउटडोर दोनों में चलता है और ये इसमें तो फूल भी आते हैं और इसके जो colourful leaves होते हैं उससे ही अट्रैक्ट हो, होके हम अपने गार्डन में या अपने घर में इसको लगाते हैं। तो ये है पर्पल हार्ट, ये भी बहुत ही सुंदर सा एक प्लांट है और देखिए इसके लीव्स का कलर कितना ही सुंदर है, देखने में कितना ही Beautiful लगता है। और ये धूप में भी चल जाता है और छाया में भी चलता चल जाता है। अगर छाया में इसको रखोगे ज़्यादा तो इसके जो लीव्स का कलर है थोड़ा सा लाइट हो जाता है। और ये भी बहुत ही अच्छा एक ईजी टू ग्रो, कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और कोई इसकी ज़्यादा केयर भी नहीं करनी पड़ती। ये भी बहुत ही अच्छा एक प्लांट है जो हमारे गार्डन में जो कलर ऐड करता है। तो अपने गार्डन में जो है कलर ऐड करने के लिए आप इसको पर्पल हार्ट को भी लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा एक सुंदर प्लांट होता है और इसमें फूल भी आते हैं पिंक कलर के छोटे-छोटे, और फूलों के साथ इसके कलर बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप पर्पल हार्ट को भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये है wandering jew और ये देखिए इसके लीव्स कितने ही Beautiful होते हैं और दो तीन कलर इसके पत्तों में आपको देखने को मिलेंगे। और ये भी एक बहुत ही सुंदर सा प्लांट है और बहुत ही इजी टू ग्रो है और गर्मियों में इसकी जो ग्रोथ है बहुत ही अच्छी होती है। तो इसको भी आप जो है अपने गार्डन को एक कलरफुल लुक देने के लिए इस प्लांट को अपने गार्डन में लगा सकते हैं। और ये हैंगिंग बास्केट में बहुत ही अच्छा चलता है और बहुत ही फास्ट ग्रो करता है। देखने में देखिए कितना ही Beautiful लगता है। और इसके बैक साइड का जो लीव का कलर है वो पर्पल होता है और ऊपर से थोड़ा ग्रीनिश, थोड़ा वाइटिश और बहुत ही Beautiful सा ये प्लांट होता है। तो कलरफुल एक प्लांट इसको भी आप लगा सकते हैं और बहुत ही इजी टू ग्रो होता है, कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। और wandering jew को भी आप अपने गार्डन को सुंदर बनाने के लिए लगा सकते हैं।
और ये है एक Hedge plant और बहुत ही Beautiful इसके कलर होते हैं। आप इस प्लांट को जितनी भी धूप दोगे इसका कलर उतना ही अच्छा होगा। तो आप इस प्लांट को जो है पूरा दिन की धूप में रख सकते हैं। और ये है Hedge plant बोलते हैं इसको और साथ में लोरोपेटलम और ये भी कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। आप इसको प्लांट को कटिंग करके जो जैसी भी शेप देना चाहो तो उसी शेप में ये बन जाता है। और देखिए कितने ही सी इसके जो पत्ते हैं, कितने ही इसके डार्क कलर के कलर के हैं। अगर आप इस तरह का कलर चाहते हो तो आप इसको पूरा दिन की धूप दीजिए। और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और देखने में बहुत ही Beautiful लगता है। और देखिए कितना ही कलर हमारे गार्डन में ऐड करता है। तो अपने गार्डन में एक कलरफुल ये चाहो तो आप इस प्लांट को भी लगा सकते हो और देखिए कितना ही सुंदर लगता है ये। और इसको आप अपनी क्यारी में भी लगा सकते हो, वहाँ भी ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और साथ में गमले में भी लगा सकते हो। और बहुत ही कलरफुल एक प्लांट है Hedge plant और लोरोपेटलम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक और ही बहुत ही सुंदर से लीव्स वाला प्लांट cockscomb. इस पर तो फूल भी आते हैं, मगर इसके जो लीव्स होते हैं वो भी बहुत ही सुंदर लगते हैं देखने में। जब फूल नहीं भी आ रहे हो तो तब भी प्लांट जो है बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं, एक बार लगा लोगे तो ये प्लांट सदा आपके गार्डन में रहेगा। इसके इतने सीड बनते हैं, बहुत ही सुंदर प्लांट है। फ्रेंड्स, एक और ही बहुत ही सुंदर सा indoor plants, इसको भी जो धूप नहीं चाहिए, अच्छी रोशनी जहाँ आती हो ये प्लांट जहाँ अच्छे से चलता रहता है। अगर एक आधे घंटे की धूप मिल जाए फिर भी ये अच्छे से चलता है। इसको पूरे दिन धूप में नहीं रखना है। तो और ये देखिए इसके जो लीव्स हैं कितने ही Beautiful हैं। तो इस ये है Schefflera plant और ये भी बहुत ही इजी टू ग्रो है, बिल्कुल लो मेंटेनेंस है, इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है। सिर्फ इसको जो है जब इसको ज़रूरत हो तो पानी दे दीजिए और एक आधे घंटे की धूप मिल जाए और साथ में अच्छी रोशनी इसको पूरा दिन मिलती रही तो ये प्लांट बहुत ही अच्छे से चलता रहता है। और अपनी सुंदर पत्तियों की वजह से ही इसको जो है हम अपने गार्डन में लगाते हैं। और ये भी कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और बहुत ही सुंदर सा एक प्लांट है जो लो बिल्कुल लो मेंटेनेंस है, कोई केयर नहीं माँगता है और देखने में बहुत ही Beautiful. तो ये अपने गार्डन को एक और सुंदर सा लुक देने के लिए तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर प्लांट होता है ये शेफलेरा। और ये देखिए, ये एक और बहुत ही सुंदर से पत्तों वाला प्लांट और ये है Devils backbone और इसके दो टाइप के होते हैं, ये बैरिगेटेड वाला है और देखिए कितने ही सुंदर इसके लीव्स हैं बैरिगेटेड दो कलर के। और ये भी बहुत ही लो मेंटेनेंस होता है, इसको भी ज़्यादा धूप नहीं चाहिए होती है, एक आधे घंटे की धूप मिल जाए तो ये अच्छे से चलता रहता है, ज़्यादा धूप में ये प्लांट नहीं चलता है। और ये भी कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, समर का सीज़न है इसका जो ग्रोइंग पीरियड होता है। सर्दियों में इसकी ग्रोथ जो है थोड़ी सी रुक जाती है और ये बहुत ही अच्छा एक सुंदर दिखने वाला प्लांट है। आप इसको चाहे क्यारी में लगाओ, चाहे गमले में लगाओ, बहुत ही सुंदर लगता है और गार्डन में बहुत ही सुंदर सी एक लुक ऐड करता है। तो इसको भी आप जो है अपने गार्डन में लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर और इजी ग्रोइंग प्लांट है Devils backbone. और ये है song of India और ये देखिए कितना ही Beautiful है। इसको भी आप जो है लगा सकते हैं अपने गार्डन में। बहुत ही इजी ग्रोइंग होता है ये भी और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। इसको भी वेल ड्रेन मिट्टी में लगाना चाहिए। और ये देखिए इसके कितने ही खूबसूरत से लीव्स हैं और कटिंग से इजीली ये भी ग्रो हो जाता है। बहुत ही सुंदर सी लुक जो हमारे गार्डन में ऐड करता है और बहुत ही फेमस प्लांट है ये भी अपने लीव्स की वजह से। तो इसको भी आप जो अपने गार्डन में ज़रूर लगा सकते हैं। बहुत ही ब्यूटी ऐड करता है ये song of India. और ये देखिए कितना ही सुंदर लगता है। ये मैंने कटिंग से ही ग्रो कर रखा है। तो कटिंग से ये इजीली ग्रो हो जाता है। तो देखने में बहुत ही Beautiful लगता है। कोई ज़्यादा केयर नहीं माँगता है। कम धूप में भी चल जाएगा और तीन तीन चार घंटे की धूप मिल जाए उधर भी अच्छा चलेगा और एक घंटे की धूप मिलेगी वहाँ भी अच्छा चलेगा और ये बहुत ही एक अच्छा indoor plant है। तो फ्रेंड्स, अगर आप कोई ऐसा प्लांट चाहते हैं जो विदाउट केयर चले और साथ में आपके गार्डन में ब्यूटी भी ऐड करे बिना फूलों के ही, तो आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। और ये है Fercaria और ये भी बहुत ही Beautiful और बिल्कुल लो मेंटेनेंस है। इसको किसी भी चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ इसको आप ऐसी जगह रखें जहाँ इसको एक दो घंटे की धूप मिल जाए। तो साथ में जब इसको ज़रूरत हो तो पानी दें। और इस प्लांट को ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता है और ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है और देखने में बहुत ही Beautiful लगता है और बिल्कुल लो मेंटेनेंस है। और इसकी जो ग्रोथ भी थोड़ी आहिस्ता आहिस्ता होती रहती है और बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट। तो इस प्लांट को भी आप जो है अपने गार्डन में लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है ये और बिल्कुल लो मेंटेनेंस है, कोई इसकी ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है। तो इसको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है रिबन ग्रास। ये भी बहुत ही अपनी Beautiful leaves की वजह से ही इसको हम अपने गार्डन में ग्रो करना पसंद करते हैं। और ये भी बहुत ही अच्छा एक लो मेंटेनेंस प्लांट है। और इसके ये ये देखिए कितने ही Beautiful से लीव होते हैं। तो इसको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं फोलिएज के लिए। और इस पर फूल भी आते हैं वाइट कलर के जब प्लांट थोड़ा मैच्योर हो जाता है। तो ये देखिए एक और प्लांट, इसके भी कितने ही Beautiful से leaves हैं, इसको भी आप लगा सकते हैं। तो देखिए ये छोटा सा प्लांट है मेरा। तो ये देखिए कितना ही सुंदर है। इसके भी जो Beautiful leaves की वजह से ही हम अपने गार्डन में ग्रो करते हैं। इस पर भी फूल भी आते हैं, मगर इसके लीव्स भी कितने सुंदर होते हैं। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं।
और ये देखिए फाइकस बैरीगेटेड फाइकस इसके भी जो लीव्स हैं कितने ही सुंदर हैं, होते हैं देखने में बैरीगेटेड से। तो इसको भी आप हम जो है इसके खूबसूरत पत्तों की वजह से ही लगाते हैं। तो ये भी एक आपके पास ऑप्शन है, ये भी आप लगा सकते हो। बहुत ही सुंदर दिखता है। मेरे प्लांट तो अभी छोटा है, थोड़ा सा बड़ा होए, हो जाए तो कितना ही सुंदर लगता है ये प्लांट फाइकस। तो ये जो भी प्लांट हैं इनको आप अपने घर में लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स ये है डेफनबेकिया और ये भी एक बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है जो जिसकी Beautiful leaves की वजह से ही हम इसको अपने घर में ग्रो करते हैं। और ये भी बहुत ईजी ग्रोइंग होता है, इसको ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता है और ये भी कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं अपने गार्डन में। तो फ्रेंड्स ये है सिंगोनियम और ये देखिए इसके भी लीव्स जो है कितने ही Beautiful हैं और इसके भी जो है Beautiful leaves की वजह से ही फोलिज के लिए हम इसको अपने गार्डन में ग्रो करते हैं। और ये भी बहुत ही अलग अलग तरह के सिंगोनियम मिलते हैं जो कुछ इस तरह के होते हैं, कुछ जो है कलरफुल भी होते हैं और इसको भी आप जो है लगा। तो ये है रियो, ये भी बहुत ही अपने colourful leaves की वजह से अच्छा दिखता है प्लांट और इसके भी दो कलर्स के लीव्स होते हैं, तो इसको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा प्लांट होता है ये रियो और ये भी बहुत ही आसानी से चलने वाला प्लांट होता है और इसके सीड बनते हैं और साथ में इसके जड़ों से पब्स निकलते हैं, उससे आप प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए और जो भी आपको प्लांट इनमें से पसंद हो तो अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो कीजिएगा और बहुत ही Beautiful से प्लांट होते हैं जो हमारे गार्डन में बहुत ही ब्यूटी ऐड करते हैं। तो थैंक यू.